Hello friends, welcome to my channel cook with Bhumi. आज मैं आपको shakarkand ki kheer बनाना सिखाऊंगी। उसके लिए सबसे पहले एक कुकर में शकरकंदी को धोकर चढ़ा दीजिए और उसके बाद लगभग मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ ग्लास पानी लिया है और अब मैंने इसको बॉईल होने के लिए रख दिया है। फ्लेम को आप हाई रखेंगे। जब इसमें लगभग दो विसल आ जाएगी तब आप फ्लेम को लो कर दीजिएगा और उसके बाद आपको लगभग फाइव टू टेन मिनट्स तक लो फ्लेम पर बॉईल करना है। जब तक हमारी शकरकंदी बॉईल हो रही है तब तक मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखी है। उसके बाद मैं उसमें लगभग डेढ़ गिलास दूध डालूंगी। आपको जितना भी क्वांटिटी बनानी हो उस हिसाब से आप दूध की क्वांटिटी घटा बढ़ा सकते हैं। अब मैंने इसमें दो टेबल स्पून भरकर शुगर ऐड किए। शुगर को भी आप अपने स्वाद अनुसार रख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी शकरकंदी बॉईल हो चुकी है और अब मैंने इसको छिलका छील लिया है। तो ये इस तरह से दिख रही है। ये अंदर तक देखिए पूरी तरह से गल चुकी है। बस अब हम इसे एक मैशर की हेल्प से मैश करेंगे। बहुत सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप एक बार आजकल ज़रूर ट्राई कीजिएगा बनाकर। ये देखिए, हमने इसको पूरी तरह से मैश कर लिया है और अब हम इसे दूध में डाल देंगे, अपने उबलते हुए दूध में। अगर आपको इसमें लम्स लग रहे हों तो आप मैशर से इसको मैश कर सकती हैं, जिस तरह से मैंने किया है। ये देखिए, इससे आपकी शकरकंदी बिल्कुल दूध में अच्छे तरह से मिक्स हो जाएगी।
बस अब इसकी फ्लेम को लो कर दीजिए और थोड़ी देर फाइव मिनट्स तक इसे पकने दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी दूध और शकरकंदी एकदम अच्छे से मिक्स हो चुकी है और अब ये सर्व के लिए तैयार है। मैंने इसमें कटे हुए काजू और बादाम डाले हैं, आप अपने इच्छा अनुसार कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए हमारी shakarkand ki kheer बनकर तैयार है। आप इसे अपने छोटे बेबीज़ को भी खिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।